नमस्कार दोस्तों दोस्तों आपका हमारे YouTube channel R K education में स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप ये SSC MTS के फार्म अप्लाई कर दिए हैं और आपके फार्म में कोई गलती है तो उसे कैसे सही करना है। और आज के इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि जो इसका लास्ट डेट था दोस्तों, तो लास्ट डेट इसका इंक्रीज हो गया है। अब लास्ट डेट जो है चौबीस फरवरी हो गया है। तो अब आप अप्लाई कर दीजिए अगर आपने अभी तक अप्लाई नहीं किया है। अगर आपने अप्लाई किया है उसमें कोई भी गलती है भाई ना, तो आपको कैसे सही करना है और कब सही करना है, आज की इस वीडियो में मैं कंप्लीट वीडियो में आपको कंप्लीट पता चल जाएगा भाई। तो चैनल पे नए हो भाई तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, बहुत सारी वीडियो आपको मिलती रहेंगी और चैनल के माध्यम से आप भी हेल्प पाएंगे। तो चलिए दोस्तों हम आपको दिखाते हैं इसका जो नोटिस आया है, इंपॉर्टेंट नोटिस जो न्यू एक जारी किया गया है, जिसमें इसका डेट जो है इंक्रीज हो गया था। जो सत्रह फरवरी को था इसका लास्ट डेट, तो वो चौबीस फरवरी हो गया है। तो यहाँ पर बताया गया है receipt of online application form जो है यहाँ चौबीस तक अब इसका एप्लीकेशन फॉर्म आप अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद लास्ट डेट पेमेंट 26 तक आपको दो दिन एक्स्ट्रा जो है इसमें आपको पेमेंट के लिए दो दिन एक्स्ट्रा दिया जा रहा है। तो आप अभी तक अप्लाई नहीं किया है तो आप घर बैठे अपना अप्लाई कर लीजिए। इसके बारे में हमने बहुत सारे वीडियो बनाया है, आप चैनल को चेकआउट करिए भाई, आपको बहुत सारे वीडियो आपको मिल जाएंगी और आसानी से आप फोटो सिग्नेचर क्रॉप करके आप घर बैठे अपना ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। तो इसके बाद यहाँ पर हम बताते हैं कि आपका जो करेक्शन डेट है वह क्या है। तो करेक्शन डेट जो है इसका 26 के बाद 26 तक आप जो है इसका पेमेंट कर सकते हो। यहाँ पर बताया गया है कि अब जो 17 तारीख को इसका लास्ट डेट था, यहाँ इंक्रीज होकर जो है यहाँ 24 फरवरी हो गया है। तो आप 24 फरवरी तक इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। आप मोबाइल से भी कर सकते हो आसानी से घर बैठे, अगर आपने अप्लाई नहीं किया है अभी तक भाई ना, तो इसके लिए अप्लाई कर दीजिए। इसका रीज़न है यहाँ बहुत ज़्यादा फार्म अप्लाई नहीं हुआ होगा, इसी कारण जो है इसका लास्ट डेट जो है बढ़ गया है। तो आप जो है आसानी से इसका फार्म जो है अप्लाई कर दीजिए अगर आपने अभी तक नहीं अप्लाई किया है तो। और इसका हम लास्ट डेट से पहले आपको बताते हैं कि किस प्रकार से आपका करेक्शन करना है। देखिए भाई, करेक्शन का डेट जो है इंक्रीज हो गया है। जब इसका डेट जो है इंक्रीज हो गया है तो पहले उन्नीस तारीख को करेक्शन करना का डेट था, पहले उन्नीस फरवरी को था इसका करेक्शन करने का डेट, लेकिन अब जो है इसका डेट कुछ और हो गया है, बदल गया। जब इसका ऑनलाइन फार्म जो है चेंज हो गया है तो इसका जो है ऑनलाइन जब फार्म जो है चेंज हो गया है, ऑनलाइन फार्म भरने का डेट जो है चेंज हो गया है, तो इसका करेक्शन का डेट भी चेंज हो गया है। आपको करेक्शन करने का मात्र दो दिन का मौका मिलता है। उसके बीच में अगर आप करेक्शन नहीं करते हो तो आप एडिट अपना फार्म एडिट करेक्शन नहीं कर पाते हो तो आपको दोबारा से मौका नहीं दिया जाता है। तो यहाँ पर बताया गया है कि आप दो, दो मार्च से तीन मार्च के बीच में ही आप जो है अपना करेक्शन कर सकते हो, यहाँ पर बताया गया है। तो आप जो है आसानी से दो मार्च से दो मार्च को और तीन मार्च को दो ही दिन का मौका इसमें दिया गया है। तो आप अगर आपके फार्म में कोई भी गलती है तो यहाँ जो रीअप्लाई का बटन है जो है दो मार्च को ओपन होगा और तीन मार्च को बारह बजे रात में क्लोज हो जाएगा। तो इसी के अंदर आपको जो है रीअप्लाई करना है। भाई अगर आपके फार्म में रीअप्लाई करना है, अगर गलती हो तभी करना, नहीं तो आपको टू हंड्रेड रुपये अलग से पे करना पड़ेगा। अगर एक बार करेक्शन करते हो तो टू हंड्रेड रुपये आपको पे करना पड़ेगा। तो अगर आपके फार्म में गलती है तभी आप जो है जो है इसमें रीअप्लाई करना। अगर आप चेक करना चाहते हैं कि किस प्रकार से चेक करें हमारा फॉर्म एक्सेप्ट हुआ है रिजेक्ट, तो उसके लिए हमने वीडियो बनाया है, आप आसानी से उसे चेकआउट कर सकते हो। चैनल के माध्यम से बहुत ज़्यादा आपको हेल्प मिलेगी। तो आज की वीडियो में बस इतने दोस्त, नेक्स्ट वीडियो पाने के लिए चैनल पर।